सिवान के पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन का निधन हो गया। शहाबुद्दीन को कोरोना संक्रमित होने के बाद नई दिल्ली के दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां कल उनकी हालात गंभीर होने के बाद आईसीयू में शिफ्ट किया गया। डॉक्टर ने उनकी हालात को चिंताजनक बताया था। शहाबुद्दीन का जन्म 10 मई उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था। चौवन साल की उम्र में उन्होंने आखिरी सांस ली। बता दें कि सिवान के पूर्व बाहुबली सांसद शहाबुद्दीन की मौत पर सस्पेंस सुबह से कायम था। तिहाड़ जेल प्रशासन की तरफ से पूर्व सांसद की मौत की खबर से इनकार किया गया। इसके बाद सस्पेंस और बढ़ गया। पहले जेल प्रशासन ने उनकी मौत को अफवाह करार दिया था, लेकिन अब जेल प्रशासन ने शहाबुद्दीन की मौत की पुष्टि कर दी है। शहाबुद्दीन का कोरोना से मौत आज सुबह ही हो गया था। इससे पहले सुबह मोहम्मद शहाबुद्दीन की मौत की खबर ने बिहार से लेकर नई दिल्ली तक भूचाल ला दिया था। देश की तमाम मीडिया संस्थानों सहित राजद की तरफ से उनकी मौत की पुष्टि की गई थी। तिहाड़ जेल प्रशासन ने कहा कि मोहम्मद शहाबुद्दीन को कोरोना संक्रमण की वजह से 20 अप्रैल को दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान आज उनकी मौत हो गई। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन अब हम लोग के बीच नहीं रहे, कोरोना संक्रमण की वजह से उनकी मौत हो गई। यह आरजेडी परिवार के लिए दुख की खबर है। पूरा आरजेडी परिवार मरहम है। मोहम्मद शहाबुद्दीन अपने क्षेत्र में काफ़ी लोकप्रिय थे। वे हमेशा जनता के लिए काफ़ी काम करते थे। सिर्फ अपने क्षेत्र में ही नहीं, हर जगह उनको चाहने वाले लोग कई लोग थे। बता दें कि सिवान के पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन, जिन्हें कोरोना संक्रमण के बाद दिल्ली के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था, उनकी एक तस्वीर भी वायरल है। वायरल तस्वीर में मोहम्मद शहाबुद्दीन अस्पताल के बेड पर दिख रहे हैं। पप्पू यादव ने कहा कि सियासत के लिए इस्तेमाल कर छोड़ा। पप्पू यादव ने ट्वीट कर कहा कि सिवान के शहाबुद्दीन जी को भी आखिर कोरोना ने लील लिया, लेकिन वह कोरोना से अधिक सिस्टम और सियासत के शिकार हुए। मतलब के अनुसार इस्तेमाल किया गया, फिर अंतिम जलालत झेलने अकेला छोड़ दिया। मेरी संवेदनाएं शहाबुद्दीन जी के परिवार एवं चाहने वालों के साथ है। खुदा रहम करे, सबको सब्र दे।